नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा health सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे स्लीप एपनिया के बारे में। दिन भर की भाग दौड़ के बाद समय वह आता है जब हमारा शारीरिक और मानसिक तौर से रिलैक्सेशन होता है। सोते समय हमारे सेल्स खुद को रिपेयर करते हैं और इस दौरान हमारा दिमाग शॉर्ट टर्म मेमोरी से चीजों को लॉन्ग टर्म मेमोरी में ट्रांसफर करता है, जिस कारण से भरपूर नींद लेना हमारे दिमाग के फंक्शंस के लिए काफी जरूरी होता है। इसलिए नींद में खलल पड़ने की वजह से दिमाग के फंक्शंस पर काफी प्रभाव भी पड़ सकता है। हाल ही में एम्स के रिसर्च की एक टीम के मुताबिक एक अध्ययन किया गया, जिसमें सोते समय खर्राटे लेना और स्लीप एपनिया की समस्या किस प्रकार health को प्रभावित कर सकती है, इस बारे में जानने की कोशिश की गई। स्लीप एपनिया असामान्य लेकिन व्यापक है। डॉक्टर्स का अनुमान है कि ये दुनिया भर में लगभग पाँच परसेंट से दस परसेंट लोगों को प्रभावित करता है। इसलिए चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि स्लीप एपनिया होता क्या है। स्लीप एपनिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें सोते वक्त आप सांस नहीं ले पाते या air पैकेजेस में ब्लॉकेज हो जाता है, जिसकी वजह से दिमाग में ठीक तरीके से सिग्नल नहीं मिल पाता। सांस ना आने की वजह से भी अचानक नींद खुलती है, जिस कारण से सोने में खलल पड़ता है। इस कारण से दिमाग के साथ साथ दिल पर भी काफी प्रभाव पड़ता है और खर्राटे, थकान जैसी अन्य दिक्कतें भी होने लगती हैं। अब ये जानते हैं कि कैसे आपको स्लीप एपनिया अफेक्ट कर सकता है। नर्व सिस्टम में सूजन की वजह से दिमाग के आकार में परिवर्तन, टिश्यू डैमेज और अन्य दूसरी समस्या जैसे अटेंशन में कमी, याददाश्त कमजोर होना, रिएक्शन टाइम धीमा होना, प्रॉब्लम सॉल्विंग में दिक्कत आना जैसी कई परेशानियां हो सकती हैं। इसलिए स्लीप एपनिया का इलाज और बिना किसी बाधा से भरपूर नींद लेना आपकी health के लिए बहुत अच्छा विकल्प होगा। स्लीप एपनिया के रिस्क को कम करने के लिए sleep हाइजीन फॉलो करें, हेल्दी वजन मेंटेन करें, कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करें, ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करें। अगर आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जो आपकी बॉडी को काफी ज्यादा अफेक्ट भी कर सकती है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे health रिलेटेड टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।